जैन दोस्तों कैसे आप सब लोग उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे साथियो CCS University ने जो कल नई date seat है वो जारी कर दी है यानि कि कल थोड़ा सा लेट जारी की थी नई date seat तो अब उसमें भी बच्चों के बहुत सारे questions है BBA, BCA वाले बच्चे की second semester, fourth semester को लेकर तो आज आपके जितने भी doubt हैं चाहिए वो आपके LLV वाले हैं LLM वाले हैं जितने भी बच्चे हैं CCS University से related जितने भी आपके question query हैं उन सब के answer आपको मिलने वाले हैं क्योंकि मैं आपको एक एक चीज आज clear करने वाला हूँ वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी और आपको last तक देखना होगा तो मैं आपको point to point एक एक point को explain करने वाला हूँ तो चलिए साथियो बिना किसी देर के करते हैं आज की वीडियो को सुरूँ देखते हैं सबसे पहला notice जो कि कल जारी किया गया है 26-2021 में कल जारी किया गया है यह notice किसके लिए है यह MA वाले student के लिए है किसके लिए है आपका जो MA economics वाले बच्चे हैं उसमें हुआ क्या था एक code का गलती से code change हो गया था यानि कि जो G308 हो था international economics जो उसका सही code है वो है आपका G306 तो यह इसके संबंद में है यानि कि जो इसका सही code है वो क्या है आपका G306 तो यह आपका MA वाले student के लिए है MA economics अब आगे आते हैं सबसे most important जो हमारे notice जारी हुए है उनके बारे में एक्जाम को लेकर किस तरीके से एक्जाम होंगे किस किस के एक्जाम में परिवर्तन हुआ है और किस किस के एक्जाम में परिवर्तन नहीं हुआ है तो सबसे पहले मैं इस notice को आपको explain करूँगा यह notice है हमारा किस का भीया 256 2021 का यानि कि जो हमारी meeting हुई थी उस date का यह notice है और इसमें बहुत सारी चीजें clear हैं ध्यान से सुनिएगा बहुत सारी चीजें clear हैं वीडियो को आप अंतक देख लीजेगा आपके जितने भी questions हैं उन सब के अंसर आपको मिल जाएंगे तो चलिए देखते हैं इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं जो आपका इस notice में कहा गया है कि वार्षिक प्रिणाली के अंतरगत संचालित बीए विकॉम संस्तागत एवं व्यक्तिगत बीस संस्तागत और आपका मम कॉम व्यक्तिगत प परिक्षा का पंद्रेच्षे 2021 वाला जो परिक्षा कारिक्रम था उसको निरस्ट किया गया है यानि कि उसको निरस्ट कर दिया गया है अब यहां पर एक चीज़ ध्यान से देखेगा जो अब मैं आपको बताने वाला हूं सैमिश्टर परणाली के अंतरगत संचालित में MSC M.com, M.S.C. Home Science, M.S.C. Agriculture, B.S.C. Agriculture यानि कि जितने भी आपके कोर्स यहाँ पर देख रहे हैं पार्टिक्रमों की सत्र दोजार बीस इक्किस की केवल अंतिम समिस्टर की परिक्षा हैं जून दोजार एक्किस का परिक्षा कारिक्रम पंतरांग इतने इतने से निरस्ट कर दिया गया है यानि कि इन कोर्स का भी जो आपका परिक्षा कारिक्रम था वो भी निरस्ट कर दिया गया था अब इससे आगे बच्चों के बहुत सारे questions हैं और उन questions के answer आपको यहीं पर मिलेंगे यह मैंने आपको क्यों पढ़वाया है बच्चे कहने हैं कि सर सर BA, BSC, BCOM का ही परिक्षा कारिक्रम निरस्थ हुआ है नहीं ऐसा नहीं है आप यहाँ पर ध्यान से देख सकते है BA, BSC, BCOM जो आपका यह था BSC, BCOM और BA तो यह तो आपका परिक्षा कारिक्रम कैंसल हुआ ही है इसके साथ साथ इनके जो यह परिक्षा कारिक्रम है यह भी आपको क्या हुए है? निरस्थ हुए है अब आगे दित्य वर्स B8 पारिक्षा कर्षा करेंगी नया परिक्षा करेंगी नया परिक्षा करेंगी या था सिग्र वेबसाइट पर आ जाएगा जो की आ चुका है इसके बाद में आगे बात करें कि जो संचालित पारिक्षा कर दिये जाएंगे इसके आगे नेक्ष्ट है जो यहाँ पर यह आपका नोटिस हो गया यानि कि इसमें सब सारी चीज़े बताई है कि आपके किस किस कोर्स के जो डेट सीट सी उसको कैंसल कर दिया गया है बच्चे कहा रहे थे कि LLB की नहीं हुई है तो LLB की भी निरस्थ हो चुकी है BALB, LLB और LLM हे तो विश्टरित दिसा निर्देश यथा समय निर्गत किये जाएंगे यानि कि वो भी बहुत जल्द जारी किये जाएंगे अब आते हैं जो हमारा कल नोटिस जारी किया गया है इस पर एक इसमें आपका ये बताय गया है यहां पर आप देख सकते हैं यानि कि जो सत्र आपका 8-7 से आपके exam start होंगे और 8-8 सक आपके exam कराय जाने हैं तो इस संबंद में कहा गया है कि नई date sheet जो है वो जारी कर दी गई है विसुद्याले की website पर आपको नया पाट जो आपका date sheet है वो आपको मिल जाएगी तो इसमें कुछ जादा खास नहीं है अब आते हैं जो सबसे most important ह इसको ध्यान से सुनिएगा जितने भी doubt question query है उसमें आपके solve होने वाले हैं यूनिवस्टी ने जितने भी दिसा नर्देश है वो आपने जारी कर दिये हैं तो उसको हम explain करते हैं यानि कि ये आपके कुल मिलाकर 19 point है 19 point में जो भी आपके questions थे उन सब के answer यूनिवस्टी ने दिये हैं यूनिवस्टी ने जारी किया है जो यह notice है अब इसमें क्या क्या है starting से एक एक point को मैं आपको explain करता हूँ सबसे पहला है कि सभी पार्टेक्रम के अंतरगत वर्स के अंतिम समिश्टर की परिक्षाएं दिनांक 8 जुलाई से 8 अगस तक आयोजित कराई जाएंगी यह तो सभी को clear है कोई असी doubt वाली बात नहीं है इसके बाद में आते हैं इसना तक पिर्थम वर्स के चात्र जो सत्र 2019-20 की परिक्षाओं में दिनांक बिना परिक्षा के इस्तानी हुए थे तो यानि कि जो पिछली साल बिना परिक्षा के promote किये गए थे तो उनके exam कराए जाएंगे दूसरा point है उनके लिए अब आते तीसरे point पर सभी पाठ्थे क्रमों जो सबसे most important point है सभी पाठ्थे क्रमों के अंतिम समिष्टर को छोड़कर अन्य सभी सम समिष्टर के पाठ्थे क्रमों की परिक्षाओं जून 2021 ने कराकर उन्हें उसके पहले के विशम समिष समिष्टर की परिक्षाओं दिसंबर 2020 के आधार पर अंक प्रदान कर अगले समिष्टर में प्रोनत्ति किया जाएगा यानि कि जितने भी बच्चों के क्वेश्टन से जो यह कह रहे हैं बच्चों को प्रमोंट नहीं किया गया है तो जो भी चीज में आपको बताता हूं यानि कि जो हमारे BBA है BCA है जो भी कोर्स है चाहे वो आपका BALLB है विकॉम है जितने भी समिष्टर मोड के कोर्स हैं यहां पर आप साब साब देख सकते हैं पॉइंट नंबर आपका तीन में कि उन सभी को प्रमोट कर दिया गया है सिर्फ और सिर्फ एक्जाम जो होंगे वो होंगे final semester के तो point number 3 आप देख सकते हैं पढ़ सकते हैं कि आपके सिर्फ और सिर्फ जो exam होंगे वो आपके होंगे 6 semester के यदि आपका 3 year का course है यदि आपका 4 year का course है तो वहाँ पर आपके सिर्फ और सिर्फ 8 semester के exam होंगे यदि आपका 5 year का course है जैसे आपका BALLB तो वहाँ आपर सिर्फ और सिर्फ एक जो एक्जाम होंगे वो 10th समिस्टर के होंगे लेकिन अभी ध्यान दीजेगा मैं और क्या चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो पॉइंट नंबर 4 है उसमें क्या लिखा हुआ है यह चीज़ आपको किलियर हो गई है यानि कि सिर्फ और सिर्फ पूर्ण रह गई थी कि परिक्षाएं आठ जुलाई से आठ अगस्त के बीच में संपन कराई जाएंगी यानि कि यदि आपको जो विसम समिस्टर है यानि कि जो आपका ओड समिस्टर है उसकी सारी परिक्षाएं नहीं हो पाई थी तो उनको पूरा कराए जाएगा किलियर जाएगा पूरे फ़र्स समिस्टर के एक्जाम होगे और सेकंड समिस्टर को आपको प्रमोट किया जाएगा तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया है किसी भी टाइप कोई डाउट नहीं है मैंने आपको जो यूनिवर्स्टी ने प्रेस रिलीज दी है उसमें मैंने आपको यह दिखाया है point number 3 और point number 4 most important है तो इतना आपको clear हो गया है अब इससे आगे आते हैं जो next point है, fifth point है वो भी most important है इसमें आपको पताया गया है कि जो आपकी date sheet आपको जारी की गई है उसमें से आपको किसी भी एक विकल्प आपको परदान किया जाएगा पेपर किस सरीके से उसमें से choose करना है तो चलिए आगे बात करते है next point है point number 6 है कि आपके जो क्या है BPT वाले बच्चे है BPT चतुर्ट पार्टिक्रम दित्ये वर्स 2019-20 तथा 20-21 जो सीधे प्रवेस हुए थे later entry जिनको मिली थी चात्रों को डिप्लोमा के आधार पर अंक देकर प्रवनुत्ति किया जाएगा यानि कि उनके जो माक्स होंगे डिप्लोमा के आधार पर उनको प्रवनुत्ति किया जाएगा यानि कि उनको प्रमोट किया जाएगा इससे आगे next है जो next point है आपका परिख्षा है कक्ष में परिख्षारतियों को एक विशे के परिख्षनपत्र समूँ यानि कि जब एक्जाम होंगे exam hall में आपको बता दिया जाएगा या आप महाँ पे सलेक्ट कर सकते हैं कि सर उसकोड का paper देना है जो next point है वो यह है इससे आगे बात करते हैं next point पर आते हैं सभी परिक्षाओं के सभी परिक्षाओं के अधिक्तम अबधी डेड़ घंटे की होगी यानि कि जो समय जो होगा वो आपको कितने का होगा भीया डेड़ घंटे का होगा अब यहाँ पर next है परशन पट्रों की सैली यथा बनी रहेगी अरथात वार्सिक परिक्षाओं के अंतिम वार्स के परिक्षाओं के परिक्षाओं के परिक्षाओं देर गुतर है यानि कि सबजेक्टिव परिकार के ही होगे यह आपको clear है जैसा मैंने आपको बता दिया है यानि कि जो अंतिम year की परिक्षाएं होती है वो objective होती है तो वो objective कराई जाएंगी और जो आपके subjective paper होते है वो आपके subjective ही होंगे और जो समय होगा आपको वो क्या होगा भी है देर घंटे का होगा जो आपके बहुवी कलपे question करने होंगे वो 75 questions करने होंगे और उसमें जो आपको subjective questions करने है तो उसमें आपको बता दिया जाएगा कि आपको किस-किस paragraph से कितने questions करने हैं उसके लिए मैं आपको एक वीडियो भ यानि कि जो आपके अब सम समिस्टर के exam हो रहे हैं तो उसमें आपको किसी भी टाइप की practical की परिक्षाएं नहीं कराए जाएंगी और जो आपको वाइवा होगा यहां पर वो भी आपको क्या कराये जाएगा online कराये जाएगा यानि कि offline कोई भी वाइवा आपका नहीं होग अब इसके आगे next point है व्यक्तिकत पाइट क्रामों में कोई भी जो आपका किसी भी टाइप का वाइवा आपका नहीं होगा इससे आगे बात करते हैं 12 point दिनांक 10-4-2000 को आयोजित हो चुकी 001 यानि कि इन code की जो विशम परिक्षाएं पुने आयोजित नहीं होगी यानि कि जो परिक्षाएं आपकी हो चुकी थी उनको दुवारा से नहीं कराया जाएगा अब इधर आते हैं next आते हैं कि जो हमारी परिक्षाएं हुई थी किसको 12-4-2021 को इन code की परिक्षाएं हुई थी तो ये भी आपकी दुवारा से नहीं कराया जाएगी इससे आगे next है हाला कि यदि चाहते हैं तो बचे हुए पिर्शन पत्र ये मैं अभी आपको आगे explain करूँगा date sheet में date sheet में मैं आपको पूरी तरीके से इसको explain करूँगा कि इसमें क्या कहा गया है इसमें ये कहा गया है कि जो paper पहले हो चुके हैं यदि आपको वो paper अच्छा नहीं हुआ है तो उसके लिए आपका option है या नहीं यानि कि उस code के आप दूसरा paper दे सकते है या नहीं दे सकते है ये चीज़ इसमें कही गई है तो आप उसका दूसरा paper दे सकते हैं अब किस तरीके से दे सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे next है, विष्विध्याले द्वारा जिन परिक्षाओं को आयोजेद कराया जाएगा, उन्हीं परिक्षाओं के छात्रों को back वे bhootpurbh छात्र के रूप में परिक्षाओं में बैठने अबसर मिलेगा, तो यानि कि जो बच्चे X और back वाले बच्चे हैं, उनके लिए जो point number है यानि कि जिसमें आपका जैसे आपका final year के आपने back भरी है तो सिर्फ final year के आप उन्हीं की back दे सकते हैं जिनके आपके exam अफ हो रहे हैं clear है आपको तो यानि कि X और back वाले भी बच्चे अब exam इन्हीं के साथ में दे सकते हैं यदि आपने इनसे किसी अलग जो आपने semester की या अलग year की back भरी है तो उसके लिए आपको wait करना होगा चलिए next है जो next important point है जिसको लेकर बहुत जादा लोग confused है और अलग अलग चीज़ें कहते हैं इंपोर्डेंट पॉइंट कौन सा है भाई 15 क्या कहा है देखे का ध्यान से LLB यानि कि LLB के पिर्थम वे सश्ट यानि कि छटे LLM के पिर्थम वे चत्थूर्थ तथा BALB के दसम यानि कि दसमे semester की परिक्षाओं की तिथी वे रूप रेखा यता समय गोसित की जाएगी यानि कि अभी इनकी date sheet जारी नहीं की है जो इनको भी cancel कर दिया गया है इनकी date sheet को भी वो दुबारा से आयोजित की जाएगी यानि कि दुबारा से आपकी date sheet जारी की जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हैं परिक्षाओं की तिथी रूप रेखा यता समय गोसित की गया है जो हमारी six semester के उसको भी cancel कर दिया गया है और LLM में आपका first semester और fourth semester उस date sheet को भी cancel कर दिया गया है अब यहां पर आता है यह qualifying यहां पर थोड़ा से कट रहा है जो नहीं आपा रहा था qualifying and foundation course के बारे में यह आपके जो qualifying इनके paper आपके हो चुके थे तो अब इसमें बात आती है कि इनके paper आपके हो चुके थे इसमें आता practical तो practical के marks आपको कैसे मिलेंगे तो practical के marks इसी के अधर पर मिलने वाले हैं जो आपके paper हुए है qualifying paper हुए है अब इसके बाद में पिर्थम वर्स में qualifying यानि कि वही चीज़ लिखी हुई है इसके बाद में दित्य वर्स में foundation course यह जो आपका यह है इसमें परिक्षाएं होंगी यानि कि इनकी जो परिक्षाएं है वो आपकी आयोजित कराई जाएंगी इन परिशन पत्रों की परिक्षाओं में दित्य एवं बैक एवं भूतपूर्व चात्र इत्यादी समस्त विध्यारती समलित हो सकेंगे यानि कि यह जो आपका paper code है इसमें आपका आपकी परिक्षाएं आयोजित की जाएंगी तो साथियो आयोप जितने भी point है अब आपको clear हो गये होंगे जि तो अब आप बिल्कुल देख सकते हैं यूनिवर्स्टी के जो प्रेस विगिप्ति जारी की है उसमें इसको आदेश को जारी कर दिया गया है clear है आपको official website पर आ चुका है चलिए अब आते है next है date seat date seat में आपको किस तरीके से paper का चुनाब करना है साथियो तो आप यहाँ और देखिएगा यह आपकी date seat है four example मैंने लिया है जो date seat जैसे ही जारी हुई थी वैसे ही मैंने अपने facebook page पर उसको update कर दिया था आप लोगों ने facebook page को follow नहीं किया हुआ है आप डालनेते के साथ date seat आ चुकी है वो मेरे पास सबसे पहले update आ जाती है मैंने जैसे ही date seat जारी ह जीएगा उस पर मैं सिक्षा जगत से जुड़ी हुई बहुत सारी update में वहाँ पर डालता रहता हूं अब आते हम date seat पर देखेगा जरा date seat में जैसे हमारा आठ तारिक को पेपर है आठ जुलाई को बिये या बिये सी उसमें किसका विया math का अब उसमें math में आपका 8 जुला आपको दौनों की पेपर देने थे लेकिन अब आपको इन में से किसी भी एक कोड का पेपर लेना है जो आपको अच्छा लगता है कि सर हमें ये पेपर दे दीजिए 227 वाला पेपर दे दीजिए तो आपको ये पेपर जो करना है वो आपको इन में से किसी भी एक का करना है इसी type से आपका जो भी जिस भी course में आपके दो paper है उसमें से आपको एक select करना है और same date पे होंगे किस पे होंगे भी या same date पे होंगे अब जैसे कि हम बात करें तीन paper हो या दी किसी code गे जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं यानि कि आपका BSC में statistics अब आपके यहाँ पर तीन paper है इनके तो तीन में से आपको जो भी paper code अच्छा लगता है जिसमें भी आप strong है उसका आप paper code ले सकते हैं कि सर हमें इस code का paper चाहिए यो paper code है आपका A338, A339, A540 तो आपको इसमें से जो भी paper अच्छा लगे वो paper आप ले सकते हैं clear है आपको जैसे political science है इसके भी तीन paper होते हैं तो जो भी paper आपको अच्छा लगे वो paper आप ले सकते हैं अब बच्चों का बिल्कुल clear होगी होगा जो भी आपके doubt, question, query थे वो बिल्कुल पूरे हो चुके होगे अभी जैसे कि जो paper आपने पहले दे दिये थे तो उसमें से जैसे आपन paper देंगे उसके according आपके marks दिये जाएंगे चाहे आप उसमें fail हो या आपके उसमें marks ज्याद आएं तो I think अब आपको कोई doubt question नहीं रहे गिया है और यदि अभी भी आपको कोई doubt या question रहे गिया है तो आप मेरे से comment box में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जल होगा उसका answer य हम आपको मिलेंगे live शाम को 8 बजे तो मिलते हैं आपसे 8 बजे live तो चलिए साथियो जो भी आपके doubt question query है वो आप live में पूछ सकते हैं तो तब तक के लिए जै हिंद जै भारत